नमस्कार, मैं संतोष चौहान अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आज अपनी इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ कि इंस्टेंट एक अचार है जो कच्चे आम और कच्चे प्याज से बनाया है। खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। आप इसको सब्जी, दाल वगैरह के साथ खाएंगे, बहुत अच्छा लगेगा और बहुत इजी भी है। तो इसके लिए मैंने लिया है थोड़ी सी हींग, आधा टीस्पून है, और नमक दोनों लिए हैं, काला और सफ़ेद। ये काला नमक है। और इसके लिए लिया है मैंने सरसों, इसको दरदरा कूट लिया है, राई नहीं लेनी है, सरसों ही लेनी है। और प्याज लिए हैं मैंने आधा किलो, इनको मोटा मोटा मैंने छील के काट लिया है। और आमी लिए है मैंने ढाई सौ ग्राम। और इसके लिए मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है, ये कच्चा ही डलेगा मस्टर्ड ऑयल, इसका कच्चे का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और वाइट नमक, सफ़ेद नमक लिया है जो खाने में यूज़ होता है। और लिया है मैंने सौंफ, ये साबुत मोटी वाली सौंफ है। और इसको जो आमी है इसको मैंने मोटा मोटा काट लिया था, तो इसको हमने सिलबट्टे पे इसको दड़दड़ा हमने कूट लेना है। कच्चा आम है, अभी गुठलियाँ नहीं पड़ी हैं तो इजीली कट भी जाता है। तो इसको ऐसे दरदड़ा इससे हमने सिलबट्टे से दरदरा कूट लेना है। ये दरदरा हमने कूट लिया है। उसके बाद जो प्याज है, प्याज को मैंने ऐसे मोटा मोटा काट लिया है, इसको भी हम सिलबट्टे पे दरदरा कूटेंगे। प्याज के लिए एक मैं आपको टिप बताना चाहती हूँ कि जब हम प्याज छीलते हैं तो आंखों में बहुत मतलब आंसू आते हैं, तो उसके लिए ही एक टिप है कि प्याज को आप छील के और इसको दो भागों में काट के आप इसको फ्रीज़र में दस मिनट के लिए रख देना, फिर आप काटेंगे तो आपके आंसू बिल्कुल नहीं आएंगे। अब प्याज को हमने दरदरा कूट लिया है, दोनों चीज़ें कच्चा आम और प्याज हमने दोनों ही दरदरे कूट लिए हैं। अब एक बोल लेंगे और उसमें हम प्याज डालेंगे, पहले कच्चा प्याज है और कच्चा आम। अब इसमें हम डालेंगे नमक, हाफ टी स्पून नमक डाला है और हाफ टी स्पून ही काला नमक डाला है। और इसमें हींग डाली है मैंने, हाफ टी स्पून डाली है, और सौंफ है जो एक चम्मच डाली है, और इसमें सरसों डाली है दरदरी कूट कर। राई और सरसों में फ़र्क होता है, तो सरसों ही लेना है जिससे सरसों का तेल निकाला जाता है, मस्टर्ड ऑयल। राई नहीं लेनी है, सरसों के दाने ही लेने हैं। तो इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे ताकि मसाले सारे मिक्स हो जाएं। उसके बाद मैंने एक चम्मच और आधा डेढ़ चम्मच मैंने इसमें सरसों का तेल डाला है। तो ये टेबल स्पून है, तो आप तेल कम ज़्यादा कर सकते हैं। जो कच्चा तेल है इसमें, उसका जो टेस्ट है इसमें बहुत अच्छा आता है। एक बार आप बना के देखिएगा। खाने के साथ आप सब्जी दाल वगैरह के साथ खाएंगे तो बहुत अच्छा स्वाद आता है इसका। जायका एक तरह से आ जाता है खाने के साथ। इसको दो घंटे के लिए रखने के बाद आप यूज़ कर सकते हैं। दो घंटे रख दीजिए, फिर ये आराम से आप खाने के लिए यूज़ हो जाता है और दस पंद्रह दिन आराम से ये चल जाता है। इसको आप फ्रिज में रख सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह की रेसिपीज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, फीडबैक दीजिएगा और एक बार बना के ज़रूर देखिएगा, बहुत अच्छा लगेगा।